Karnataka में चुनाव से पहले सियासी पारा हाई हो चला है। सत्ताधारी BJP में टिकट बंटवारे के बाद आए भूचाल के चलते पूर्व मुख्यमंत्री, पूर्व उप मुख्यमंत्री समेत मौजूदा विधायक और पूर्व विधायक भी पार्टी का साथ छोड़कर जा रहे हैं। खास बात यह है कि इनमें से कई नेता कांग्रेस का हाथ थाम रहे हैं। BJP के अंदर मचे सियासी घमासान का अंदाजा सिर्फ इस बात से ही लगाया जा सकता है कि बीते एक हफ्ते के भीतर ही आधा दर्जन से ज्यादा बड़े राजनीतिक चेहरों ने BJP का दामन छोड़ दिया। सिलसिलेवार तरीके से समझिए कि बीते एक हफ्ते में क्या हुआ। तो पिछले हफ्ते जब BJP ने विधानसभा चुनाव के टिकटों का ऐलान करना शुरू किया, तब से कई नेता बिदकने लगे, जिसमें सबसे बड़ा नाम पूर्व मुख्यमंत्री जगदीश शेट्टार और पूर्व उप मुख्यमंत्री लक्ष्मण सावदी का रहा। जगदीश शेट्टार ने सत्रह अप्रैल को कांग्रेस का दामन थाम लिया, जबकि लक्ष्मण सावदी ने पार्टी छोड़ने के दो दिन बाद ही यानी कि चौदह अप्रैल को कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर ली। इसके अलावा BJP ने नेहरू ओलेकर का भी टिकट काट दिया, जिन्हें दो हज़ार बाईस में एक विशेष अदालत की तरफ से भ्रष्टाचार के आरोप में दोषी ठहराया गया था। टिकट कटा तो ओलेकर ने BJP से इस्तीफा दे दिया। उनकी जगह BJP ने अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीट पर गवी सिदप्पा दयम नंबर को उम्मीदवार बनाया है। वहीं आरक्षित सीट मुदिगिरी से तीन बार विधायक रहे एम पी कुमार स्वामी ने भी टिकट नहीं मिलने पर BJP से इस्तीफा दे दिया। वो पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा की पार्टी जे डी एस में शामिल हो गए हैं। कुमार स्वामी आगामी राज्य चुनाव के लिए आरक्षित सीट से उम्मीदवार थे, लेकिन BJP ने उनकी जगह दीपक डोडैया को मैदान में उतारने का फैसला किया। इसके अलावा BJP M L C R Shankar ने भी BJP का साथ छोड़ दिया है। उन्हें अक्सर पार्टी बदलने के लिए पेंडुलम शंकर के नाम से भी जाना जाता है। इस बार भी टिकट नहीं मिलने के बाद उन्होंने Karnataka विधान परिषद से इस्तीफा दे दिया। शंकर उन विधायकों में से एक थे जिन्होंने दो हज़ार उन्नीस में BJP सरकार बनाने में मदद की थी। वहीं होसदुर्गा से BJP विधायक गुलीहट्टी डी शेखर भी उन्हीं नेताओं में शामिल हैं जो टिकट न मिलने पर पार्टी छोड़कर निकल गए हैं। वहीं एक और सीनियर BJP लीडर ने कहा है कि वो आगामी चुनाव नहीं लड़ेंगे और चुनावी राजनीति से संन्यास ले लेंगे। ईश्वरप्पा राज्य सरकार में कई प्रमुख पदों पर काम कर चुके हैं। वो उप मुख्यमंत्री और ग्रामीण विकास और पंचायत राज मंत्री भी रह चुके हैं। हालांकि इन सब के बीच BJP के लिए राहत भरी खबर यह है कि Karnataka के मत्स्य मंत्री एस अंगारा, जिन्होंने पहले सुलिया विधानसभा क्षेत्र से टिकट नहीं मिलने पर राजनीति छोड़ने का ऐलान किया था, अब अपने बयान से पलट गए हैं। उनका कहना है कि वो अब आगामी चुनाव में BJP उम्मीदवार भागीरथी मुरुल्या के लिए प्रचार करेंगे। अंगारा उन्नीस सौ चौरानवे से दक्षिण कन्नड़ में सुलिया निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news twenty four.